परमेश्वर की वच्छन के और जाएंगे पर उसकी वच्छन से हम लोग थोड़ा मनन करेंगे कि आज परमेश्वर हम लोगों से समय क्या बाते करना चाहता है मैं आपके ध्यान को आकरशित करना चाहता हूं यह हम जानते कि यह क्या है परमेश्वर का वच्छन है ने जो पर मसिए के आने के बाद में भी लोग घूम घूम करके यही परमेशों के वचन से लोग परचार करते थे और आज भी इसका बारे में परचार किया जाता है। जिसके बारे में हर ये कोना कोना तक लोग परचार करते हैं, ने, जहां पर कोई नहीं पहुंचता है, वहां तक पहुंचते हैं, क्या किसके बारे में बताने के लिए इस्वमस के बारे में बताने के लिए नहीं पहुंचते हैं, पर तो इसका बारे में क्यों, प्रमेशो का पुत्र है और इसे लोग क्या करते हैं लोग परचार करते हैं इसके परति में दिन रात मेहनत करते हैं अगर सचाई है तो सचाई को हम लोग छिपा नहीं सकते हैं जूट है खतम हो जाएगा एक ना एक दिन पो खतम हो जाएगा लेकि जब सचाई है अगर हम बोलने वाले लो तो इसलिए थोड़ा समय हम लोग परमेश्व के वच्छन के ओर जाएंगे, आई आप लोग मेरे साथ एफिश्यों के किताब उसका पांचमा दिया है, और मैं एक पत को पढ़ना चाहता हूँ, यनुकरन करो, हम जानते हैं कि यह जो किताब को जो लिख रहा है, जो इफिश्यों का जो किताब है, वो लिखने वाला कोई आम बेक्ती नहीं था, वो बहुत परहा लिखा बेक्ती, बहुत एक ग्यानी बेक्ती था, और वह इस किताब को लिख रहा है, और वह बता रहा है, कि क्या करना है अमें प्रिये बालकों के समान परमेश्वर का यनुकरन करना है अगर इस बेक्ति के बारे में अगर थोड़ा से डिटेर्ज से मैं इसमें बताना चाहतों आई इसलिए आप लोग आईए प्रेरित नो अधिया आए और कुछ-कुछ बात को हम लोग इसमें से पढ धमकाने और घात करने के करने के धून में था पोलुस वो क्या करता था लोगों को धमकाता था और लोगों क्या करता था घात करने के धून में था वह एक ऐसा बेगती था बहुत एक जोसिला बेगती था वो कोई भी काम करने के लिए हमें इसा और रेडी रहता था और क्या करने के लिए लोगों को घात करने के लिए लोगों को धमकाने के लिए किनको धमकाने के लिए जो लोग ईशु मसी पर विश्वास करते हैं जो लोग उसका परचार करते हैं उसको धमकाता था उसको घात करता था उसको पकड़ता था जेल में डालता था बंगरा में डालता थ घसिर घसिर करके वो इस काम को हुआ करता था लेकिन ये बहुत जो स्री ला था बहुत इच्छा था अपने धरम के परती आने पहले यहुदी धरम था जो प्राननियम था उसके परती वो बहुत वो यादर करता था अगर कोई भी अगर उसके खिलाब में गर बोलता था कोई когоards उस बिश्वास को अगर चोड़ करें दूसरा विश्वास में कर जाता था तो लोगों को पकर पकर करके घात करता था दून में रहता था मैशल के पस और रहीं समयन नहीं पुर्ण तो आगे भी हम किसी लोगों को पकरने के लिए जा रहा है कि उसका कांब यह काम को करना दुसरा काम कुछ नहीं करना लेकिन यहाँ पे देखते हैं कि जब वह दमीशक में जब जा रहा था तब देखते हैं उसका जीवन क्या हो जाता है परिवर्तन हो जाता है और चार पद में कहता है जब गिर जाता है वह भूमी पर कीर परा और यहाँ सब्द सुना हे साउल हे साउल तू मुझे क्यों सताता है देखते हैं पोलुस लोगों को सताता था लेगि यहाँ पर ईशुमस्री डारिक उसका मुलकात होता है और वो पोलता है ईशुमस्री बोल रहा है लेकिन पोल उसको नहीं मालूम है उन्हों को क्या करता है कर रहा है उन्हों को सता रहा है और यहां पर देखते हैं यह मसी बोलता है तुम मुझे क्यों सताता है आरे मसी लोगों को सताना मतलब किसको सता रहे हैं यह सुमसी को सता रहे हैं और उसके बाद में आगे हम तो जब पढ़ते हैं तो क्या हो जाता है वो गिर जाता है और आठ पढ़ते हैं तब सावल भूमी पर से उठा परंतु जब आखे खोली तो उसे कुछ दिखाई ना दिया और वे उसका हाथ पकड़के दमिशंग में ले गें वह तिन दिन तक ना देख सका और ना खाया और पिया देखते हैं जब परमेश्व का उसका जब दर्शन हुआ जब इसमस्व का जब दर्शन हुआ तब क्या देखते हैं वो खाना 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 नहीं खा पाया वो पाने नहीं पिया है वो देख नहीं सका और 11 पन में पढ़ते हो क्या कर रहा है वो प्रात ना कर रहा है व तो उसका आखें अंधा हो गया है और कोई दिखाए देना चाहिए इस परकार क्या करने लगा हुआ परातना करने लगा और आगे बहुत सहर चीज़ के वारे में हम लोग पढ़ते हैं कि पौल उसक्या होता है फिर वो बबपतिसमा लेता है फिर खाना खाता है खाना खाना के पर परते हैं, किया करता है उन्हीज पद में, कहता है, फिर बोजन और Datya के राधा कर दब पाया, और वो करे दिए और दिन को SPD एनकर नाले को अवह का पर मेश्तार करने लिगा पड़े में हम प्रवे तैकि पर्मेशर का फुत्र रहे सदिखार को कि रहे ही है वह पर मेश्वर का फुत्र है और इसलिए पढ़ते हैं 22 पद में कत्रप्रतु सावल और भी शामर्ती होता गया और इस बात का परमान दे करके दे दे नहीं है दमिशकται करेने वाले यहुदियों का मुंख बंद करता था पेले यह बेटी जो लोगों को सताता था लोगों को मांता ता अभी क्या कर रहा हुसी के बारे में लोग कि आ अए रहा है और वहां간 के साथ में उत्तर दे रहा है और सारे यहुदी लोगों क्या कर रहा है मुझ बंद कर रहा है वह पॉलुस देखते हैं क्या बता रहा है फिशों की ता में आ जाएए एक सताने वाला बेक्ती जब ईश्व मसी पर जब विश्वास के उसका जब जीवन परिवर्तन हो गया जब हम परमेश्वर का अगर अनुकरन करते हैं तो में क्या नहीं करना है चार अध्या 25 पद में कहता है कता इस कारण जूट बोलना छोड़ कर क्या करना है अपने परोसे से सच बोलें क्या करना में जूट नहीं बोलना है एक मसी लोगों क्या नहीं करना है जूट नहीं बोलना है वहाँ के जो कलिश्टा के जो विश्वासी लोगते क्या करते थे जूट बोलते थे लेकिन एक मश्जी लोगों क्या करना है कहता है जूट नहीं बोलना है हर एक परोसिक से क्या बोलना है उस सची बोलना है सही बात को बोलना है उसके बाद में कहता है करोध तो करना है पर पाफ मत करना है हमें यह धर्म कामों के लिए क्रोध नहीं परनतों में धर्म के काम के परती क्या करना हमें क्रोध करना है अगर कोई सही बात के परते कर कोई गलत करता है उसके परती हमें गुसा करना है और बताता है गुसा बना करके नहीं रहना है परनत कर्मन करें चोरी नहीं करना है अगर हम परमेश्वर का अगर हम यनुकरन करते हैं तो क्या नहीं करना है कोई चीज में चोरी नहीं करना नहीं परमेश्वर के लिए गर समय नहीं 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 परते हैं अगर अगर आपको पास में चोविस घंटा है अगर आप परमेशो को वचन को नहीं पढ़ते हैं तो इसमें को क्या कर रहे हैं चोरी कर रहे परमेश्वर ने हम लोग को 24 घंटा समय दिया है ने तेंगि 24 घंटा में हमें क्या करना है उसमें समय निकालना किसके लिए परमेश्वर के लिए प्रानानियम अगर देखा जैतों लोग क्या करते थे 10 months देते थे हाने की 100 रुपिया का वे लोग 10% किसको देते थे परमेश्वर को देते थे अगर नहीं देते थे अगर नहीं देंगे तो क्या है वो एक पाफ है चोरी है यह इसी परकार से अगर परमेश्वर अगर आपको 24 घंटा दिया है तो आपको हमें क्या करना है 24 घंटा को हमें क्या करना है 10 months निकालना है कितना आएगा लगबार 8 घंटा के आसपास आ जाएगा तो उतना समय में क्या करना है परमेश्वर को हमें देना है लेकिन आज हम लोग कितना समय देते है बहुत कम समय देते हैं हम क्या करते हैं समय को हम क्या करते हैं चोरी करते हैं अपने कामों में लगा देते हैं लेकिन हमें परमेश्वर के लिए विश्वय समय हम लोगों को देना अगर हम नहीं देते हैं तो हम चोरी करते हैं यहां पे काता है चोरी करने वाला फिर चोरी ना करे वरन काता है भले काम करने में अपने हातों से परिश्रम करें हमें ऐसा भला काम को हमें करना है उंतिस्पद में करता है कोई गंदी बात तुमारे मुझे से ना निकले हमकर हां और हम एक विश्वासी है और हम एक इश्वमस्ड का छेला है अगर हम परमेश्वर का नुकरन करते हैं तो हमें आरे मूँ से क्या निकलना है गंदे बात नहीं निकलना है वही बात को हमारे मूँ से निकलना चाहिए जो एक दुसरे का उनत्ती का कारण होना चाहिए विश्वाश्य का उनत्ती का कारण होना चाहिए कलिशेक उनत्ति का कारण होना चाहिए वही सब्द को हमारे मूझ से क्या करना है निकालना है उसके बाद में तिसपन में कहता है कहता है परमेश्वर के पुष्थरात्म को सोकित मत करो अगर हम परमेश्वर का नुकरन करते हैं हम क्याने करेंगे परमेश्र के पुतरात्म को सोकित हम नहीं करेंगे और एक तिसपन में कहता है सब परकार की कड़वाट और परकोप और क्रोध और कला और निंदा सब वेरभाव समय दूर से दूर किया जाए इस सब को दूर करके और बत्तिसपन में कहता है दुसरे पर किरपालो होना परमेश्र का अनुकरन करना है क्यों हमें परमेश्र का अनुकरन करना है हमें परमेश्र का अनुकरन इसलिए करना है क्योंकि बत्तिसपन में कहता है क्योंकि परमेश्र ने मसी में तुमारे अपराद को छमा किया है अगर परमेश्र ने अगर आपके अपराद को छमा किया ह नक्राइस करना है हमें परमेश्टर का दौन करना है इस सानसार के जब हम लोग देखते हैं किसा करनेंगे कि करेंगें करतें हैं और लगा यंक्टर का किसका अनुकृण करना है था अगर पर्मेश्वर एकर अपने पुत्र कई देने के लिए क्या किया अपना पुत्र को कलोई कुरूस पर क्या किया वालिदान कर दिया और यह समस्री चाहता तो इस संसार में आकर कि अगर बोलता कि सबकर अपराद छमा हो तो हो जाता जब उसने बोलता था लंगड़े लोगो कि तुम चलने लगो तो चलने लगता था अंदे लोगो को बोलता था तुम देखने लोगो तो देखने लगता था बीमारों को बता तुम्हारा बीमारी चला जाए तो चला जाता था यह सब कुछ बोल करके वो कर देता अगर यह भी बोल देता इस समसी कि सब अगर पाप छमा हो जाए तो छमा हो जाता इंग इस सम किया परमिष्र का यह सागी होजण हमारे अफ़राओं को छ्मा करने में क्शमा कर दिया कुर्वान कर दिया हम लोग क्या पढ़ते हैं कि उसका का प्रियर को इस प्रकार से बोला जब हम लोग देखते हैं कि जब इस म स्कॉर मारा अगर अगर आप अन्दी में आगर अगर आज जाते पी आ कर रहा हूँ, मैं मार रहा हूँ। अब जा ते फिलातुस के पास मैं, फिलातुस को बोलते कि आपने क्यों को नो जाकर के बोलेंगे याधनों आपके आपको पनाताँ बहुत तराँ लाँ जा कर दे रहा है क्यों उसको घात के दर आप क्यों नहीं बचाते हैं परमेशरह ही बोलेगा वो लगा पूरे मान अज़ाती को उनके पाप को छमा देने के लिए हमारे पास में हैं कोई दूसरा रास्ता नहीं था इसलिए हम मिझे क्या करना पड़ा हमारा अपना पुत्र को क्या करना पड़ा उसको कलोरी कुरोस पर उसको तारना देना पड़ा उसको मारना पड़ा क्यों ताकि पुरे संसार को पाप को छमा मिल जाए इसलिए परमेश ने क्या किया है हमें मसी में क्या किया है हमारे अफराद को छमा किया है इसलिए हमें परमेश्वर का यनुकरन करना है हमें संसार का यनुकरन नहीं करना है संसार के लोगों ने बड़े बड़े लोगों क्या नहीं किया है हमारे पाप के लिए नहीं मरा है हमारे अपराद के लिए नहीं मरा है उसने हमारे लिए कुछ भी नहीं किया है अगर हमारे लिए किया है तो हमें परमेश्वर का यह अनुकरन करना है और हमें किसी का यह अनुकरन नहीं करना है काता है जैसा परमेश्वर ने मश्री में तुम्हारे अपराद शमा किये हैं वेसे क्या करना है काता हमें भी दुसरे को अपराद को छमा करना है काता है अगर आप परमेश्व का अगर नुकरन करते हैं तो क्या करेंगे आप एक दुसरे को अपराद को छमा करेंगे तो कि परमेश्व ने क्या किया है हमारे और आपके अपराद को छमा किया है यहां पे और सब्स जो लिखा हुआ है काता है पिर यह बालकों के समान यहां पे जो कर रहा है तुलना वो बच्चे लोगों के समान तुलना कर रहा है मन देखते हैं जो हमारे घर में बच्चे होते हैं यह का करते हैं यह नुकरण करते तो किसा नुकरण करेंगे अपना booksकर्ण करेंगे क लिएरी चोटा बच्चा ॵ Сब्सक्राइब करंगे लिएज हमें सब्सक्राइब करेगा क्यों क्या करें नकल कर रहा है उसी परकार से जो लड़की जो होती है बच्ची वह भी किसका नुकरन करती है करेगी क्यों इसी लिए परकार रह करना है पर मेंश्वर का नुकरन करना है वह कौन लोग है सारीक बच्चे लोग है जब अपने माता पिता का आगये जब यह रनुकरन करते हैं तो हम लोग परमेस्वर के कों लोग है हम लोग परमेश्वर के पुत्र लोग है वो हमारा आत्मिक पिता है हमें क्या करना है हमें अपने आत्मिक पिता का हमें यनुकरन करना है जैसा परमेश्वर है वैसा हम लोग को उसके अनुकरन करना है उसके सभाव का हमें अनुकरन करना है उसका जो जिस प्रकार से उपने जीवन को बिताया है हमारा येश्व मसी उसका हमें क्या करना है हमें ये नुकरन करना है हमें किसी का नुकरन नहीं करना है संसार में हमें परमेश्वर का नुकरन करना है तो कि हमारे अपापों के लिए हमारे अफरादों के लिए कोई नहीं मरा है परन तो येश्व मसी मरा है परमेश्व ने मसी में मारे अफराद को छमा किया है इसे क्या करना है हमें परमेश्वर का या नुकरन करना है और दो पद में कहता है और प्रेम में चलो जैसा मसी ने भी तुमसे प्रेम किया और हमारे लिए अपने आपको सुगदायक सुगंद के लिए परमेश्व के आगे भेड़ करके बलिदान कर दिया अगला कहता है कि हमें क्या करना है प्रेम में चलना है क्यों हमें प्रेम में चलना है प्रेम में चलना है जब वह हम लोगों से जब प्रेम किया तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हमें भी क्या करना है हमें परमेश्वर को प्रेम करना है हमें एक दुसरे को प्रेम करना है क्योंकि प्रेम करने के लिए कौन सिखाता है वो हमें सिर्फ इस मसी सिखाता है हमें परमेश्वर हमें सिखाता है यह जो प्रेम को जो संदेश है हमारा फर्ज बनता है कि में संसार में जा करके क्या करना है हम इस प्रेम को संदेश को हमें बताना है काता है बसी ने क्या किया है हम लोगों से प्रेम किया है और हमारे प्रेम के खातिर उसने क्या किया है बताता है कि हमारे लिए अपने आप को सुगदायक सुगंद के लिए परमेश्व का आगे भेड़ करके बलीदान कर दिया है इस मसी बलीदान कर दिया अगर परमेश्व कर चाहता अगर भेड़ बकरा सही है अगर खुस हो जाता तो उसको अपना पुत्र संसार में भेजने किया वह सकता नहीं होता लेकिन अपना पुत्र को उसने भेजा क्यों कि बेख भेड के लहू के द्वारा और जो पक्रा को उसने गरहन नहीं किया आई हमने और पद को पढ़ना चाहांगे आपके इसके साथ में भजर सहीता उसका चालिस सामफुटी चालिस छेपन में कहता है मेल बली और अन बली से तु परसन नहीं होता तुन्हें मेरे कान खोद कर खोले हैं हम बली और पाप बली तुन्हें नहीं चाहा तम मैंने कहा देख में आया हूँ क्योंकि पुस्तक में मेरे बिसे हिसा ही लिखा हुआ है और उसके बाद में कहता है आटपन में हे मेरे परमेश्वर में तरी इच्छा पूरी करने से परसन हो देखते हैं प्याँ पे कहता है भजनकार कि भजनकार कहता है कि मेल बली परमेश्वर परसन नहीं होता है वो यन बली को चड़ाया, उसने हुम बली को चड़ाया, पाब बली को चड़ाया, इतना चड़ाने के बावजुद भी परमेश्वर परसन नहीं हुआ, परमेश्वर कौन से बलीदान से परसन हुआ, वो अपना पुत्र इस्वमसी के बलीदान से परसन हुआ, और काता है कि वो उनक पाप नहीं किया, वो एक धर्मी बेगती था, वो एक निर्दोस बेगती था, वो पाप को जानता ही नहीं था, सब लोगों ने उसके बारे में भोशना कर दिया, कि वो निर्दोस बेगती है, पिलातुस, जो हजारों लोगों को जो कुरूस पर जो चरहा दिया, वो बताता है कि मैंने एक निर्दोस बेक्ति को क्या किया है वो पकरवाद दिया है वो बेक्ति बता रहा है उसके बाद सुबेदार बताता कि असाथ मुझ परमेश्वर का पुत्र है देखते हैं कि कई सारे लोगों ने भोला है कि ये सुमस्रिक धर्मी बेक्ति है उसमें कोई दोस नहीं ह उसमें कोई पाप नहीं है, वा एक निर्दोस बिखती है, वा एक पाप रहीत बिखती है, और परमेश्वर वो ये साही बलिदान से वा परसन होता है, परमेश्वर हमारे बेड़ बकरों के बलिदान से वा परसन नहीं होता है, इस समसार के लोग क्या करते हैं, अपने पाप क छमा मिल जाए उसके जिवंड में शान्ति आ जाए तक शान्ति आया नही अर honor में हर एक साल में हर एक साल में भिया करते हैं बली दान चलाते हैं यहां लिक्न हमारा ईती पनी सोपरमेटर वह 0 है कि देखो यह परमेश्वर का मेमना है जो पुरे जगत के पाप उठा ले जाता है सिर्फ इस्तायजों का पाप को नहीं Ut Jamie उठा लिया हमारा तर्वर्र फर्ज यही बनता है हमें क्या करना है हमें पाप उसे दाने के समान के साथ में तुलना करता है, अगर हमारा उतना गर विश्वास है, बस हमारे काफी है, हमें सिर्फ क्या करना है, उसके उपर में विश्वास करना है, वो हमें पाप से, वो हमें छमा देता है, वो हमारे जीवन में वो असांती देता है, वो यह सांती देता है, जो का सभाव है वो हम लोगों से प्रीम करता है वो हम लोगों चोड़ नहीं सकता है वो परमेश्वर चाहता है कि आपने अपयार गर आपका पपर और आप जो किया है तो निश्शित है कि हम येवर स्वर्ग में यह मिलेंगे और वहां पर क्या करेंगे आपना पुत्र बलिदान कर दिया है और उसके दुवार हम लोगों क्या दिया है पापो की छमा दिया है हमें सिर्फ विश्वास करना है मैं सिर्फ घटना को मैं बता करके मैं समाप करना चाहता हूं एक बर क्या हुआ कि एक बस का जो चालग था आए वह बेक्टिं क्या करता था अची ज़ना चों Gibbs और जब और र Laz Dad 9 ने करके था कि उनकी के इंचा धर आधी रास्ता में और बताता य। हमेशा है करता था और जब जाता-था था उसका जो बच्छा था भी ख्रां ले इस प्रकार से एकसर हुआ करता था, एक दिन क्या हुआ, कि बस में बहुत तरे सवारी लोग थे, और उसका बेटा ओपर खाना के लिए तयार हो गया भी सड़क पर, लेकिन क्या था उसका जो बस जो था, उसका ब्रेक था, खेल हो गया, अब यहां पर इतना सारा सवारी है, उसका बच्चा है वो किसको बचाएगा उसने क्या कर दिया पुरे सवारी को बचाने के चक्कर में अपना बेटा को क्या कर दिया एक्सिडेंट मार दिया उसी परकार से परमिश्वर हम लोगों को बचाने के लिए पुरे पापी लोगों को बचाने के लिए हम लोगों को विश्वास करना है जो इतना बड़ा जो कुर्बान उसने हमारे लिए या है परमेश्वर हमें सहेता करें कि हम इस पर विश्वास करें और हम उससे प्रेम करें और परमेश्वर का हम यह नुकरन करें परमेश्वर की नाम की महिमा हो